Kanpur के पुलिस कमिश्नर Vijay Singh Meena ने अपने महकमे पर बड़ी कार्रवाई की है। मंगलवार 22 मार्च को उन्होंने एक दलित व्यक्ति को झूठे केस में फंसाने के मामले में 14 आरोपी पुलिसकर्मियों को लाइनहाजिर कर दिया। साथ ही इन सभी के खिलाफ विभागीय जांच के आदेश भी दे दिए। इसके अलावा इस मामले में Kanpur के Barra थाने के एसएचओ दीनानाथ मिश्रा और गोविंद नगर के ACP विकास पांडे की भूमिका की भी जांच की जाएगी। पूरा मामला आपको बताते हैं। जानकारी के मुताबिक Kanpur की यादव मार्केट चौकी क्षेत्र के रहने वाले महादेव ने उमराव नाम के व्यक्ति के साथ 35 लाख रुपए में अपने मकान की डील तय की थी। आरोप है कि उमराव ने 10 लाख रुपए देकर मकान की रजिस्ट्री करवा ली, लेकिन महादेव के बार-बार कहने के बाद भी उन्हें पूरा पैसा नहीं दिया। इस वजह से महादेव ने अपने मकान पर उमराव को कब्जा नहीं दिया। हाल ही में महादेव ने आरोप लगाया कि 15 जनवरी 2022 को उमराव व उसके कुछ साथी छत के रास्ते उसके घर में घुसे और पूरे परिवार को जमकर पीटा। इस दौरान महादेव की बेटी का सिर भी फूट गया। ये लोग महादेव के परिवार वालों के मोबाइल भी लूट ले गए। इस घटना के बाद महादेव ने Barra थाने में उमराव व उसके साथियों पर लूट और एससी एसटी समेत कई अन्य धाराओं में केस दर्ज करवाया, लेकिन महादेव के मुताबिक एफआईआर के बाद भी पुलिस ने उमराव पर कोई कार्रवाई नहीं की, बल्कि 23 फरवरी को पुलिस ने उमराव को जबरदस्ती उनके घर पर कब्जा दिला दिया। आज तक की रिपोर्ट के मुताबिक इस मामले पर जब बवाल तेज हुआ तो इसकी जांच Kanpur के ADCP South Manish Sonkar को सौंपी गई। मनीष सोनकर की जांच में सामने आया कि महादेव के मकान पर उमराव का कब्जा कराने में ACP विकास पांडे, Barra थानेदार दीनानाथ मिश्रा और यादव मार्केट चौकी के इंचार्ज की बराबर की संलिप्तता है। मनीष सोनकर की जांच रिपोर्ट के मुताबिक महादेव ने एससी एसटी की धाराओं में केस दर्ज करवाया था, इसलिए Barra के थानेदार को इसकी रिपोर्ट उच्च अधिकारियों को देनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने आरोपियों का साथ देने के चलते ऐसा कुछ भी नहीं किया। उन्होंने मामले को थाना स्तर पर ही दबा दिया। वहीं ACP विकास पांडे ने मकान पर कब्जे के दौरान मारपीट समेत अन्य वीडियो होने के बाद भी आरोपी उमराव के ऊपर से लूट की धारा को हटा दिया। मनीष सोनकर की जांच रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि ACP पांडे और Barra थाने के एसएचओ के संरक्षण में ही 23 फरवरी 2022 को उमराव ने महादेव के मकान पर कब्जा किया। सोनकर के मुताबिक उमराव के कब्जे के बाद महादेव का परिवार सड़क पर आ गया। इसके बाद भी पुलिस ने संवेदनहीनता दिखाते हुए महादेव के खिलाफ ही झूठा चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अभय ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए Lallantop UP. शुक्रिया।